ये मेरे पास आया है समीर आहमत चोदा साल का है और इनके पिता इसरार आहमत भी आये है मेरे पास और ये बच्चा जो है समीर ये पहले डाइमंड पब्लिक स्कूल में पढ़ता था और 2017 में इसने क्लास चटी पास करी थी वहां से चटी पास की थी और इसको साथी में आना था तो इसने वहां से ट्रास्वर्स अट्रिकेट ले लिया क्योंकि वो इसके पिता वहां की फीस नहीं दे सकते थे और उसके बाद ये बच्चा बिमार हो गया और अपना सरकारी हस्पताला में कुछ इलाज कराता रहा और उसके वह इसे पढ़ने पाया अब ये ठीक हो गया तो अब इसी ने अपना रिजिस्टेशन कराया है गॉर्णमेंट एस्वी एस्वी टू ब्लॉक यमुना वियार में सात्वी क्लास के लिए दाकले के लिए और अब उसको ये कहकर मना कर दिया दाकला कि ये बच्चा 14 साल से उपर हो गया है 31 मार्श 2019 को इसकी उमर 14 साल तीन मेने के लगबग होगी अब सवाल जो बड़ा उठता है वो ये उठता है कि क्या इस देश में और खासकर दिल्ली की राजदानी के अंदर सरकारी स्कूल में इस बच्चे को पढ़ने का कोई भी अधिकार नहीं है सवीधान सभी बच्चों के लिए बोलता है कि शिक्षा का अधिकार है ये सिर्फ 14 साल तक का ही नहीं है सारे लेवल्स पे अधिकार है ये लेकिन दिल्ली सरकार कुछ है ये सबज में नहीं आ रहा कि ये अधिकार कॉस्टिटूशन में क्या है और ये जो है मनमानी तरीके से बच्चों को स्कूल से बाहर रख रहे हैं हम हमारे साथ ये बच्चा भी है इसके पिता भी है चलो थोड़ा सा इंसे बात करते हैं इसरार भाई बदाए क्या है आपकी शिकायत पिसले एक साथ से बाद बुल में लगा पड़ा हूं अशिली साथ में इसका क्या गया कि इसका अकाउंट ट्रॉक्टर ने ख़ड़ेगा इसका अदमिसम जो सकता है मैं सर उसके बाद बाद बदी इसके किसी बहर से फिल्ज़ पर निया पा रहे हैं कि मैं माँ पोचा है मैं इस बाद बताई उनरे यह कहा कि अब तैन पर टीम पठब हो जा अब आए और काउले में अगले साल आना मैं ने काहा है तो हनम गाम कुछी न की है यह एक फोरट पिंटी वह आगा है यह जैनमें तरीके से ही अपने पच्छे का एप अपने पाद लिगा थाएं अपने प्रेशन करा ला ना है जो जो जा आएं आप यहां से क्या कासा आप किसी सुकूर्वीमेर को इसका एक इसका ए किसे सभिन करma करूं कर दो कोई बने अपने बच्चे को कर वा है। वहाल भांज टा जप न दोक्ते हैं। तु आप क्या चाहेंगे बिफ्डिल्ठ के मंथरी अर्मिनунк तर्भीन केदिरीवाल कोु नर। आपका मोबाइल नंबर क्या है इसरार में नाइन को एक बार और बलेंगे तो अब हम ऐसा करेंगे इनको एक लीगल नोटिस देते हैं और अगर लीगल नोटिस से मुझे नहीं लगता है इनको समझ में आएगी उसके बाद फिर हम हाई कोट को अप्रोच करेंगे और हमें अभीद है कि हम हाई कोट से इस बच्चे के दातले के लिए और लेंगे तबी ये सरकारी स्कूल में फ़ड़ सकता है और दुख की बात यह है कि कहीं प्राइवेट स्कूल में दातले की बातों तो समझ में आती है कि भाई वो नक्रे दिखा रहे हैं यह दिली सरकार के स्कूल है जहां लिटरली पढ़ाई नहीं होती मनलों पढ़ाई तो होती नहीं है उसके बाद जूर्दी दाकलों के उपर इतनी जो है नक्रे बाजे दिखाना यह तो बहुत ही शरम की बात है और जो इस बच्चे के human और fundamental right है education के जो constitution से flow करते हैं वो सारे यह सरकार जो है बेशरमी के साथ violate कर रही है